हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 29 फरवरी को पेपर देने जा रहे हैं और जिनका vigyan का पेपर है, तो आप इस पेपर का हल ज़रूर देखें। ये 2024 के लिए एक प्रकार का वायरल पेपर है, तो इस पेपर का आपको संपूर्ण हल बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। पेपर का जो सेट है ईएल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि आपका जो समय रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट, ये सभी को पता है, और पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का। ये इसके कुछ निर्देश दिए जाते हैं। निर्देश के बारे में आप सभी को पेपर में बता चुके हैं, तो यहाँ पे आपका समय न गंवाते हुए सीधे प्रश्न को हल कराते हैं, ठीक है। ये निर्देश के बारे में आप सभी लोग पहले से ये मान के चलते हैं कि आप लोगों को निर्देश के बारे में पूरा पता है, और जिसको नहीं पता है तो ये निर्देश आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये देखिए खंड अ है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है, तो सभी प्रश्नों को बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। पहला प्रश्न क्या है आपका कि प्रकाश के परावर्तन के नियम सदैव सत्य होते हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के जो नियम सदैव सत्य होते हैं वो अवतल दर्पण के लिए, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, यानी तीनों दर्पणों के लिए प्रकाश के परावर्तन का नियम सत्य होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए दूसरा नंबर का कि किसी वस्तु का आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पे आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बताना है कि किसके द्वारा बनता है। ऑप्शन है उत्तल लेंस, दूसरा है उत्तल दर्पण, तीसरा है अवतल दर्पण, ठीक है। तो आवर्धित काल्पनिक जो प्रतिबिंब बनता है आपका जो बनता है अवतल दर्पण के द्वारा बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे एक चीज़ और बता देते हैं कि आवर्धित काल्पनिक जो प्रतिबिंब होता है उत्तल दर्पण के द्वारा भी बनता है, लेकिन यहाँ पे जो सटीक आंसर माना जाएगा अवतल दर्पण के द्वारा, ठीक है। तो आप उत्तल दर्पण अवतल दर्पण दोनों में से जो लगाना होगा आप लगाइएगा अवतल दर्पण, ठीक है। तो आवर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब आप किसके द्वारा बनता है, अवतल दर्पण के द्वारा बनता है, ठीक है। देखिए आपका अगला प्रश्न है कि अत्यधिक उच्च प्रतिरोध वाला पदार्थ कहलाता है। तो अत्यधिक जो उच्च प्रतिरोध वाला जो प्रतिरोध कहला पदार्थ कहलाता है वो होता है विद्युत रोधी। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला देखिए चौथा नंबर का कि विद्युत शक्ति की इकाई क्या होता है। तो विद्युत शक्ति की जो इकाई होता है वाट होता है। तो इसका प्रश्न जो सही है बी वाला है। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि वोल्ट जो होता है विभवांतर का मात्रक होता है, विभवांतर, विभवांतर का मात्रक क्या होता है, वोल्ट। जूल जो होता है कार्य का मात्रक होता है, या इसके अलावा उष्मा का मात्रक भी क्या होता है, जूल ही होता है। कूलाम जो होता है आवेश का मात्रक होता है। इन सभी प्रश्नों को आप साथ में याद रखिए, ठीक है।
अगला देखिए पांचवा नंबर का कि किसी विद्युत केतली में प्रवाहित धारा तीन गुनी कर देने पर केतली में उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए धारा का मान तीन गुना कर रहे हैं तो ऊष्मा का मान क्या हो जाएगा, नौ गुना होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला होगा। लेकिन ये होगा कैसे, तो देखिए ऊष्मा एच बराबर होता है फार्मूला आई स्क्वायर आर टी। यदि आप धारा को तिगुना कर दे रहे हैं तो एच इक्वल टू आई की जगह पे तीन रखिए तो तीन का स्क्वायर कर लीजिए तितली के नौ, यानी धारा कितना गुना हो जाएगा, नौ गुना। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए छठा नंबर का कि एक व्यक्ति दूर स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से देखने में असमर्थ है, उसके नेत्र में दोष होगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि दूर रखी वस्तु को स्पष्ट रूप से नहीं देखा, देखिए यहाँ पे असमर्थ है ना, यानी कि दूर की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से नहीं देख पा रहा है, तो इसका मतलब उसमें कौन सा दोष होगा, तो उसमें निकट दृष्टि दोष होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब तो बी सही है। देखिए निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट की वस्तु दिखाई देती है लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देती है, तो इसमें कौन सा दोष होता है, निकट दृष्टि दोष। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लीजिए और इसको आप जरूर पढ़ के कल के पेपर में चले जाइएगा। आप निकट दृष्टि दोष पढ़िएगा, निकट दृष्टि दोष होता क्या है, इसका निवारण क्या है और इसका कारण क्या है, ये तीन पॉइंट इसके बारे में पढ़िएगा। और यही तीन पॉइंट दीर्घ दृष्टि दोष के बारे में पढ़िएगा कि दीर्घ दृष्टि दोष क्या होता है और दीर्घ दृष्टि दोष का कारण और दीर्घ दृष्टि को निवारण कौन से दर्पण के द्वारा और कौन से लेंस के द्वारा करते हैं। तो यहीं पे आपको बता देते हैं कि जो दीर्घ दृष्टि दोष होता है इसको दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, और निकट दृष्टि दोष को दूर करना है तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इसको कल के पेपर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है निकट दृष्टि दोष और दीर्घ दृष्टि दोष, इसको जरूर आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला जो सवाल आपका है, देखिए क्या है सातवां नंबर का कि एक अवतल दर्पण किसी वस्तु का वास्तविक उल्टा अत्यधिक छोटा प्रतिबिंब बनाता है। तो देखिए आपका वास्तविक भी बन रहा है, उल्टा भी बन रहा है और अत्यधिक छोटा प्रतिबिंब जब बन रहा है तो वस्तु को कहाँ पे रखेंगे, फोकस पर, वक्रता केंद्र पर या ध्रुव और फोकस के बीच। देखिए ध्रुव और फोकस के जो बीच रखा जाता है, देखिए आपके यहाँ पे क्या बनता है, तो यहाँ पे आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है, आभासी बनेगा और वस्तु से क्या बनता है, वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है, किसमें, अवतल दर्पण में, ठीक है। जब ध्रुव और फोकस के बीच में रखते हैं तो यहाँ पे जब फोकस पे रखते हैं तो वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है, ठीक है, मतलब जितना वस्तु रखा जाएगा उससे बड़ा प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक बनता है, वास्तविक, ठीक है। जितने पॉइंट बता रहे इस पॉइंट को जरूर ध्यान से सुनिए। वक्रता केंद्र पर रखते हैं तो प्रतिबिंब जो बनता है वास्तविक बनता है, वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा और वस्तु के बराबर बनता है। ये सभी पॉइंट अब ध्यान रखिएगा। देखिए अनंत पे जब वस्तु को रखा जाता है तो अनंत पे रखने के बाद वस्तु का प्रतिबिंब पहले नंबर तो वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक है, और वस्तु से बहुत छोटा बनता है, ठीक है, तो ये छोटा बनता है, वस्तु से बहुत छोटा बनता है, ठीक है। इस पॉइंट को जरूर क्लियर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे पूछा है कि अवतल दर्पण के द्वारा वास्तविक उल्टा अत्यधिक छोटा प्रतिबिंब कब बनेगा, तो जब वस्तु को अनंत पर रखेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो सभी पॉइंट आपको बताएं, सभी पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से आपका उपभाग टू प्रारंभ होता है। आठवां सवाल जिसमें है कि कार्बन को वायु में जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनता है, ये उदाहरण है। तो यहाँ पे पूछ रहा है किसका उदाहरण है। देखिए यहाँ पे कार्बन को कह रहा है किसके साथ में, आ, वायु के साथ, मतलब ऑक्सीजन के साथ में जब क्रिया कराया जा रहा है तो कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू बन रहा है। ये कौन सा अभिक्रिया है? जब दो अलग अलग तत्व आपस में जुड़ के एक ये नया यौगिक बना लेता है तो कौन सा अभिक्रिया कहलाता है? तो जब दो आपस में तत्व जुड़ता है, एक नया यौगिक सिर्फ बनता है, तो वहाँ पर होता है संयोजन अभिक्रिया। ये संयोग कर रहा है तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आप संयोजन अभिक्रिया पढ़ के जाइए, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन, वियोजन अभिक्रिया, ये सभी अभिक्रियाएं एक बार आप जरूर देख लीजिए। बहुत सिंपल सा अभिक्रियाएं होती है, ये सभी आपको बताए हैं। इन सभी अभिक्रिया को जरूर देख के कल के पेपर में जाइएगा। जितने भी पॉइंट आप बता रहे हैं इन पॉइंटों को आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए नौवां नंबर का जो सवाल है कि जिंक चूर्ण पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल से की अभिक्रिया से गैस कौन सी निकलती है। तो यहाँ पे देखिए पहले समीकरणों को आप देखिए, यहाँ पे जिंक है उस पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल मतलब H two S O four से जब आपस में क्रिया कराया जाता है, अभिक्रिया कराया जाता है, तो अभिक्रिया कराने के फलस्वरूप जेड एन जो होता है एस ओ फोर के साथ में आ जाता है, तो Z N S O four हो जाता है और हाइड्रोजन गैस क्या होता है, बाहर निकलता है। तो इस प्रकार से इसमें कौन सी गैस निकल रही है, तो हाइड्रोजन गैस बाहर निकल रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, क्या हाइड्रोजन है ना, यहाँ पे ए वाला सही जवाब होगा ना, यहाँ पे ए आप सही लगाइएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। अगला देखिए दसवां नंबर का कि सामान्य तापक्रम तथा दाब में द्रव के रूप में पाए जाने वाले अधातु, यहाँ पे पूछा है, ध्यान दीजिएगा कि उस अधातु का नाम बताना है कि जो द्रव अवस्था में पाया जाता है वो होता है आपको ब्रोमीन। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे देखिए एक सवाल आपको बताते हैं, यदि यहाँ पे पूछता है सामान्य तापक्रम तथा दाब में द्रव के रूप में पाए जाने वाली धातु आपसे पूछता ना धातु, तो उसे याद रखिए कि धातु के रूप में आपका पारा होता है। क्या होता है? पारा, जिसे हम मरकरी के नाम से भी जानते हैं। आपके ऑप्शन में मरकरी भी लिखा मिल जाएगा या सिंबल के तौर पे एच जी मिलता है। तो यहाँ पे यदि धातु पूछेगा तो आपका पारा या मरकरी या एच जी होगा, यदि अधातु कहा है तो अधातु के रूप में ब्रोमीन होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है।
अगला देखिए प्रश्न ग्यारह नंबर का कि प्रोपेनोन में क्रियात्मक समूह है। तो देखिए प्रोपेनोन में आपका क्या जुड़ा है, ला तो ओन जुड़ा है। क्या जुड़ा है? ओन। और ये ओन किसमें आता है? तो कीटोन में आता है। किस किसमें आता है क्रियात्मक समूह के रूप में? कीटोन में। तो कीटोन का ओ जुड़ा है तो इसका मतलब प्रोपेनोन में क्रियात्मक समूह कौन सा है? तो कीटोन है। और कीटोन का क्रियात्मक समूह क्या होता है? तो सी डबल बॉन्ड ओ होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। इसके साथ में जितने भी ऑप्शन है सभी ऑप्शन को बताते हैं। देखिए ओ एच जो होगा, ये जो क्रियात्मक समूह होता है एल्कोहल का होता है। किसका? एल्कोहल का, ठीक। और ये जो होता है सी डबल ओ एच जो होता है ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का होता है, ठीक। इसको याद रखिए, कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक अम्ल, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का होता है। और ये जो होता है सी एच ओ, ये सी एच ओ है, सी एच ओ जो होता है एल्डिहाइड का होता है। किसका है? एल्डिहाइड, एल्डिहाइड। तो सभी ऑप्शन आप अपना क्लियर कर लीजिए, सभी ऑप्शन के बारे में बता दिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए बारह नंबर का जो प्रश्न है कि यहाँ पे कॉलम ए है और कॉलम बी, इन दोनों का आपस में मिलान करना है। देखिए एल्डिहाइड है तो एल्डिहाइड में क्रियात्मक समूह आपको जो ये सी एच ओ जहाँ पे मिलेगा वही आपका क्या होगा, एल्डिहाइड होगा। तो चलिए पहले ऑप्शन में देखते हैं। तो ऑप्शन में देखिए सी एच ओ ये लास्ट में दिया है ना, तो इस प्रकार से जब लास्ट में सी एच ओ है तो ये आपका एल्डिहाइड होगा। तो इस प्रश्न का ए का बी से मिलान करेंगे। एल्काइन जो होता है एल्काइन, तो एल्केन एल्किन एल्काइन, एल्काइन में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। एल्काइन में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड। अब इसमें देखिए जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड आपको नजर आएगा वो क्या हो जाएगा, बी वाला हो जाएगा। तो ट्रिपल बॉन्ड देखिए ये कहाँ पे, ये वाला है आपका, तो डी वाला मिलेगा ना। देखिए यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड इस तरह रहेगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये डी सो हो जाएगा। और कार्बोक्सिलिक अम्ल का तो अभिक्रियात्मक समूह बताएं कि सी डबल ओ एच जहाँ पे रहेगा वो हो जाएगा कार्बोक्सिलिक अम्ल का। तो सी डबल देखिए सी डबल यहाँ सी है ओ है, यहाँ पे ओ एच है, तो सी डबल ओ एच है, इसका मतलब ये किससे मिल जाएगा, ए से मिलेगा। हेलो एल्को देखिए हेलो एल्केन, तो हेलो एल्केन का जो पहचान होता है इसका जो क्रियात्मक समूह के रूप में होता है आपका सी एल होता है, या बी आर रहेगा या आई रहेगा। ये होता है क्लोरो ब्रोमो आयोडो, ये हेलो एल्कोन के क्रियात्मक समूह के रूप में होता है, तो इसका सी से ऑप्शन मिल जाएगा। अब देखिए ए का बी है, तो इसमें ऑप्शन में देखिए ए का बी कहाँ पे है, तो ए का बी ये है, ठीक है, ये है। फिर बी का, बी का कौन सा है, बी का आपका है डी वाला, तो बी का डी देखें तो बी का डी ये तो है ना, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। इसका मतलब यहाँ पे देखिए ए का बी है, बी का डी है, और सी का क्या है, सी का ए है, तो सी का ए मिल रहा है, और डी का सी है तो डी का सी मिल रहा है, तो इसका मतलब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन को देख के मिला लीजिएगा।
अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है, यहाँ पे देखिए तेरह नंबर का कि कार्बन परमाणु की संयोजकता है, कार्बन परमाणु की कितनी संयोजकता होती है, तो ये आपको प्रश्न करा चुके हैं। तो कार्बन परमाणु की जो संख्या होती है चार होती है। नहीं, यहाँ पे संयोजकता पूछा है ना, तो संयोजकता कितना होता है इसका, संयोजकता चार हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, आपको बहुविकल्पी के रूप में आपको प्रश्न करा है जिसमें आपको रसायन विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट सैंतीस क्वेश्चन करा है। उस क्वेश्चन को आप देख के कल के पेपर में चले जाइएगा, एक भी क्वेश्चन इस सैंतीस क्वेश्चन में से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। आपको जो थंबनेल मिलेगा आप प्लेलिस्ट से जाके देख सकते हैं, थंबनेल पे पीला कलर का होगा, पीला कलर का उस पर लिखा होगा वन शॉट नोट्स की तरह, ठीक है। आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। सैंतीस क्वेश्चन रसायन विज्ञान के कराए, सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको सैंतीस क्वेश्चन कराए हैं, यही सैंतीस क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन भी बाहर आपका नहीं जाएगा। अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर उस वीडियो को देख लीजिए, मुश्किल से वो तेरह मिनट या चौदह मिनट का इस तरह वीडियो है, तो उस वीडियो को आप जरूर देखिए, ठीक है। देखिए भाग तीन, यहाँ से अब जीव विज्ञान के सभी प्रश्न आपको बताना है। चौदह नंबर के कि वह जैव प्रक्रम जिसके द्वारा हानिकारक पदार्थों का निष्कासन शरीर से होता है, तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो उससे कहते हैं उत्सर्जन। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला सही है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का जो क्वेश्चन है यहाँ पे कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान निम्न में से कौन सी एक क्रिया नहीं होती, यानी प्रकाश संश्लेषण जब होता है तो उसके दौरान कौन सी एक क्रिया जो ऐसी है जो नहीं होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन होता है, ग्लूकोज का पायरुविक अम्ल में विखंडन होता है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो देखिए आपका क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश जो होता है, देखिए प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है, तो ये तो कथन आपका सही है। जब प्रकाश संश्लेषण होता है तो उसके दौरान क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण होता है। प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है, उस समय कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट के रूप में अपचयन होता है, लेकिन ग्लूकोज का पायरुविक अम्ल में विखंडन होता है, ये गलत कथन है। तो आपका इस प्रश्न का सही जवाब डी होगा। क्यों होगा कि यहाँ पे नहीं पूछा, नहीं का जवाब नहीं से आप मिलाएंगे, ठीक है। अगला देखिए सोलह नंबर का जो आपका प्रश्न है, यहाँ पे प्राकृतिक वर्ण या चयन द्वारा जैव विकास का सिद्धांत किसके ने प्रतिपादित किया था? प्राकृतिक वर्ण चयन द्वारा जैव विकास जो सिद्धांत है किसने प्रतिपादित किया था? ये प्रतिपादित जो किया था चार्ल्स डार्विन ने किया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया था। अनुवांशिकता का सिद्धांत, अनुवांशिकता अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने दिया? ग्रेगर जॉन मेंडल ने। और इसने किस पौधे पर अपना प्रयोग किया था? मटर के पौधे पर। तो इस प्रश्न को भी साथ में आप जरूर याद रखिए। सत्रह नंबर का देखिए कि मेंडल ने अपने प्रयोग किस पौधे पर किया था। देखिए अभी ये प्रश्न बताएं, अभी ये प्रश्न सामने आ गया, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए, निम्न में से किस पौधे में पुष्प एक लिंगिक होता है? तो एक लिंगिक जो पुष्प होता है किसमें होता है? तो पपीता में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है कि एक लिंगिक जो पुष्प होता है वो पपीता होता है, ठीक है।
अगला प्रश्न आपका उन्नीस नंबर का देखिए कि मादा जनन तंत्र के किस भाग में कॉपर टी स्थापित किया जाता है? तो कॉपर टी किसमें होता है? तो ये देखिए आपका अंडाशय दिया है, अंडवाहिनी दिया है, गर्भाशय दिया है, योनि होता है। तो जो कॉपर टी होता है ये होता है आपका गर्भाशय में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए बीस नंबर का जो सवाल है कि किण्वन के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। आपको किण्वन के बारे में बताना है कि यहाँ से कौन सा कथन आपका सत्य नहीं है। तो यहाँ पे यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो किण्वन के बारे में आप याद रखिएगा, जो किण्वन की प्रक्रिया होती है ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो ये कथन तो आपका सही है। यह प्रक्रम सामान्यतः ईस्ट में होता है। तो किण्वन की जो प्रक्रिया होती है ईस्ट में होता है, ये भी कथन आपका सही है। यह क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है, तो ये भी कथन आपका सही है। लेकिन ये जो दिया है कि इस क्रिया में पायरुवेट या पायरुविक अम्ल सी ओ टू व इथेनॉल में परिवर्तन होता है, यह कथन आपका क्या है, गलत है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो नहीं के जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए ये खंड ब है जिसमें उपभाग फर्स्ट है। ठीक है, अब यहाँ पे जितने भी प्रश्न बताएंगे इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए पहला है कि अवतल दर्पण के किन्हीं दो उपयोग को लिखिए। तो अवतल दर्पण के दो उपयोग, तो देखिए अवतल दर्पण का तो पहले उपयोग चिकित्सा में किया जाता है, चिकित्सा पहला उपयोग तो यही है, चिकित्सा में याद रखिए। दूसरा उपयोग क्या होता है कि दाढ़ी बनाने, दाढ़ी बनाते समय शीशा जो लगा सामने रखते हैं उसमें प्रयोग किया जाता है। तो ये होता है अवतल दर्पण के दो उपयोग। अवतल दर्पण से प्रतिबिंब बनाने के लिए किरण आरेख खींचिए जबकि वस्तु अनंत एवं वक्रता केंद्र के बीच हो। तो अनंत और वक्रता केंद्र के बीच हो तो उसका प्रतिबिंब आपको बनाना है। साथ में आपका फोकस एवं दर्पण के ध्रुव के बीच आप रखा गया है तो उस समय आपको प्रतिबिंब बनाना बताना है। ठीक है, देखिए पहला प्रतिबिंब आप कैसे बनाएंगे, तो आप क्या कीजिएगा कि एक अवतल दर्पण बना लीजिएगा। देखिए इस प्रकार से आप एक अवतल दर्पण बना लीजिएगा। ठीक है, इस तरह से आप बना लीजिए। चलिए आपको हम इस तरह फ्री हैंड से बनाते हैं, आप बनाइएगा तो स्केल से पूरा बनाइएगा। ठीक है, तो यहाँ से एक क्या कीजिएगा, मुख्य अक्ष गुजार लीजिएगा, ये ध्रुव हो जाएगा, ये फोकस हो जाएगा और ये वक्रता केंद्र हो जाएगा। ठीक है, और इधर ये अनंत हो जाएगा। आपको इसी तरह बता दे रहे हैं। देखिए अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में वस्तु को रख लीजिएगा, तो यहाँ पे रखिएगा एक वस्तु को, पहला किरण मुख्य अक्ष के समांतर गुजारिएगा। ठीक है, इस तरह जाएगा और ये पहला जो होता है मुख्य, ये इस तरह मुख्य फोकस से होकर चला आता है। दूसरा प्रकाश किरण कहाँ से, वक्रता केंद्र से इस तरह गुजारिएगा। ठीक है, और ये इस तरह जाएगा तो यहाँ से परावर्तन होकर अपने मार्ग में वापस आ जाता है और यहीं पे इसका क्या हो जाएगा, प्रतिबिंब बन जाएगा। तो आप स्केल से स्वच्छ बनाइएगा, आपको फ्री हैंड इस तरह समझा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे वस्तु का प्रतिबिंब बन जाता है। तो ये पहले का आंसर इस प्रकार से आप बना लीजिएगा। तो चलिए इसको आपको बताते हैं कि कैसे आप बनाएंगे। तो देखिए इस प्रकार से स्वच्छ आप बना लीजिएगा कि जब वस्तु वक्रता केंद्र तथा अनंत के बीच हो तो जैसे समझाएं इस प्रकार से प्रतिबिंब बनाइएगा और लास्ट में लिखिएगा कि वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक बनेगा, उल्टा बनेगा, वह वस्तु से छोटा तथा प्रतिबिंब सी तथा वह एफ के बीच में बनता है। इस प्रकार से आपको पूरा लिखना पड़ेगा। देखा, देखिए आपका अगला है फोकस व दर्पण ध्रुव के बीच हो, तो देखिए इसका प्रतिबिंब आप कैसे बनाएंगे। तो आपको क्या करना है कि इस प्रकार से एक अवतल दर्पण बना लीजिएगा। देखिए ये फ्री हैंड आपको बता रहे हैं, बस समझा रहे हैं ना। आप जब भी बनाएंगे तो आप स्केल का प्रयोग करते हुए स्वच्छ बनाइएगा, ठीक है। इस तरह मुख्य अक्ष यहाँ पे ध्रुव दे दीजिएगा, यहाँ पे फोकस दे दीजिएगा, यहाँ पे वक्रता केंद्र दे दीजिएगा और ये अनंत हो जाएगा। अब करा फोकस एवं ध्रुव के बीच में, ये फोकस हुआ और ध्रुव के बीच में यदि वस्तु को यहाँ पर रखा गया है, इसके द्वारा आपको प्रतिबिंब बनाना है। तो पहले क्या करेंगे, मुख्य अक्ष के समांतर एक प्रकाश किरण गुजारेंगे और ये कहाँ से जाएगा, मुख्य फोकस होकर ऐसे स्केल से गुजारिएगा, लेकिन ये आपको बाहर से आती हुई प्रतीत होगा, ऐसे आती हुई प्रतीत होता है, ठीक है। और दूसरा प्रकाश किरण क्या से जाएगा, वक्रता केंद्र से, तो इस प्रकार से ऐसे जाएगा वक्रता केंद्र से, जिस मार्ग से जाता है परावर्तन होकर उसी मार्ग से वापस आ जाता है, लेकिन ये आपको इधर से बाहर से आती हुई प्रतीत होता है और यहीं पे जहाँ पे ये एक दूसरे प्रतिच्छेद करेगा यहीं पे इसका प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पे ये प्रतिबिंब जो बनता है ये अवतल दर्पण का जो छठवां कंडीशन होता है, इसे याद भी रखिएगा, बहुत पेपर में पूछता है। अवतल दर्पण का जो ये छठवां कंडीशन होता है, जब ध्रुव और फोकस के बीच में वस्तु को रखा जाता है तो इसका प्रतिबिंब पड़ने पर आभासी बनता है, याद रखिएगा, आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और वस्तु से बड़ा बनेगा और दर्पण के पीछे बनेगा, ये दर्पण के पीछे बनेगा। इतना चीज़ आपको लिखना पड़ता है और ये चीज़ याद रखिएगा, अवतल दर्पण के द्वारा एक ही कंडीशन ऐसा है जहाँ पे वस्तु का प्रतिबिंब आभासी बनता है। तो जिस तरह समझाएं इस तरह आप इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का, देखिए दूसरा नंबर का जो सवाल है क्या है कि अपवर्तन के नियम आपको बताना है। तो अपवर्तन के दो नियम है, आपको बताए हैं कि आपतन कोण, परावर्तन कोण, अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है। आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का जो अनुपात होता है बराबर होता है, ये अपवर्तन के नियम होते हैं। अब यहाँ पे इसके सवाल दिया है कि तीन सेंटीमीटर की वस्तु उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत रखी है, लेंस की फोकस दूरी तीस सेंटीमीटर और लेंस से वस्तु की दूरी दस सेंटीमीटर है। प्रतिबिंब की स्थिति बताना है, आकार बताना है एवं प्रकृति ज्ञात करना है। क्या हम इस प्रतिबिंब को पर्दे पर देख सकते हैं, ये चीज़ बताना है, ठीक है। देखिए प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। तो यहाँ पे पहला नियम आपका है कि आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, जो अभी आपको बताए हैं। इसके बाद दूसरा नियम आप लिखिएगा कि आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात जो होता है नियतांक होता है, मतलब sine I upon sine R जो होता है नियतांक होता है। इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं, जो ये नियतांक होता है इसे ही स्नेल का नियम कहते हैं तथा इस नियतांक को पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक भी कहते हैं। ये दो नियम है, ये दो नियम आप इस प्रकार से लिखिएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें आपसे जो सवाल पूछा है देखिए यहाँ पे जब ध्यान देंगे तो लेंस की जो फोकस दूरी है यहाँ पे दिया है पहले तीस सेंटीमीटर। तो पहले देखिए यहाँ पे आपका लेंस कौन सा है, उत्तल लेंस है। तो यहाँ पे उत्तल लेंस के बारे में लिखते हैं, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होता है यहाँ पे कितना दिया है, लेंस की फोकस दूरी यानी एफ का मान दिया है कितना तीस, और उत्तल लेंस की जो फोकस होता है प्लस में होता है तो प्लस तीस सेंटीमीटर हो जाएगा, प्लस तीस सेंटीमीटर। लेंस से वस्तु की दूरी दस सेंटीमीटर दिया है तो यू, वस्तु की दूरी मतलब यू, यू का मान हमेशा माइनस में होता है दस सेंटीमीटर। प्रतिबिंब की स्थिति, तो देखिए यहाँ प्रतिबिंब की स्थिति जब आपको ज्ञात करना है तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, मतलब भी का मान ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है, भी का मान क्या आ रहा है। इसके साथ में देखिए सवाल में दिया है कि तीन सेंटीमीटर की वस्तु उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष के लंबवत है, यानी कि वस्तु की लंबाई दिया है, यानी वस्तु की लंबाई देने का मतलब एच डैश का मान दिया है तीन सेंटीमीटर, ठीक है। वस्तु की लंबाई देने का मतलब एच डैश का मान दिया है तीन सेंटीमीटर। तो पहले आपको भी का मान ज्ञात करना बताते हैं। देखिए उत्तल लेंस के लिए जो फार्मूला होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U होता है। देखिए लेंस के लिए यहाँ पे माइनस होता है, एक चीज़ का यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, कि लेंस के लिए यहाँ पे क्या होता है माइनस होता है, यदि दर्पण रहता है तो यहाँ दर्पण के लिए प्लस होता है। अब यहाँ देखिए इसको हल करते हैं, वन अपान एफ, एफ का मान तीस दिया है बराबर one upon V minus one upon U का मान माइनस दस, तो माइनस दस कर लीजिए, वन अपान तीस बराबर वन अपान भी, ये माइनस माइनस इसको क्या कर देगा प्लस कर दे, एक बटा के दस हो जाएगा। यहाँ पे होगा एक बटा के तीस, ये एक बटा के दस इधर आ गया तो माइनस एक बटा के दस हो जाएगा बराबर वन अपान भी। अभी इसको हल करते हैं, तीस और दस का एलसीएम निकालेंगे तीस होगा, एक माइनस दस का देंगे तीन तो तीन एक तीन हो जाएगा वन अपान भी, ठीक है। अब घटाएंगे तो माइनस दो बटा के कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे कितना हो जाएगा वन अपान भी होगा, तो देखिए दो एक एम दो पंद्रह बार में कटेगा, तो यहाँ पे माइनस एक बटा के पंद्रह और बराबर वन अपान भी, तो भी बराबर कितना हो जाएगा तो पलट दीजिए तो ये हो जाएगा माइनस पंद्रह सेंटीमीटर, और ये किसका मान होगा भी का होगा, तो भी का मान तो इतना आया, ठीक है। यानी कि आपका प्रतिबिंब कितने दूरी पे है तो पंद्रह सेंटीमीटर पर प्रतिबिंब बनेगा। इसके साथ में देखिए एच का मान देने का मतलब हुआ कि आपको एच डैश यानी कि जो प्रतिबिंब बन रहा है कितना बड़ा है या छोटा, इसको बताने के लिए आपको आवर्धन निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होता है आवर्धन बराबर बताते हैं आप सभी को, तो आवर्धन बराबर जो होता है यम बराबर फार्मूला होता है आपका एच डैश अपान एच बराबर जो फार्मूला होता है क्या होता है भी बटा के यू होता है, ठीक है। ये देखिए आवर्धन का थोड़ा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, लेंस के लिए आवर्धन के लिए यहाँ पे प्लस होता है, लेकिन दर्पण रहता है तो यहाँ पे माइनस रहता है, तो यहाँ पे लेंस है तो यहाँ पे ये फार्मूला लगेगा। यहाँ पे देखिए एच डैश का मान दिया है कितना सॉरी दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ आप थोड़ा सा देखिए, यहाँ पे क्या है कि एच डैश नहीं होता है, एच मतलब होता है कि ये वस्तु की लंबाई है और एच डैश मतलब होता है कि प्रतिबिंब की लंबाई, यानी प्रतिबिंब की लंबाई आपको ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, तो एच डैश आपको रहने दीजिए, एच का मान तीन दिया है तो तीन कर लीजिए। यहाँ पे भी का मान कितना आया था तो माइनस पंद्रह, यहाँ पे देख सकते हैं कितना आया भी का मान माइनस पंद्रह है, तो यहाँ पे रखिएगा माइनस पंद्रह। और यू का मान कितना है तो यू का मान माइनस दस है, तो यहाँ पे माइनस दस कर लीजिए, माइनस माइनस कट जाएगा, देखिए पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच दूना के दस। यहाँ पे एच डैश तीन का गुणा कर लीजिए, तितली के नौ हो जाएगा और बटा के दो, ठीक है, यानी इस तीन का यहाँ पे तीन का गुणा कर लिए हैं तो एच डैश बराबर कितना हो जाएगा, दो चौकवार दो पाँचे दस सेंटीमीटर। देखिए प्लस आने का मतलब क्या हुआ कि सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, प्लस आने का मतलब क्या होता है कि सीधा प्रतिबिंब बन रहा है। और वस्तु की लंबाई कितना है, चार दशमलव पाँच है, ठीक है, प्रतिबिंब की लंबाई चार दशमलव पाँच है। तो इसका मतलब देखिए आपको लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, तो आप लिखिएगा यहाँ पे आंसर में, ठीक है। चलिए आपको लिख के पूरा बता देते हैं। आप इसका आंसर प्रकृति लक्षण कैसे लिखेंगे, तो लिखेंगे कि वस्तु का प्रतिबिंब प्रतिबिंब लेंस के सामने, लेंस के सामने पंद्रह सेंटीमीटर दूर, ठीक है, पंद्रह सेंटीमीटर दूर सीधा आभासी, देखिए प्लस आने का मतलब आभासी बनता है सीधा, ठीक है, आभासी तथा चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबा बनता है, ठीक है, बनता है। इस प्रकार से आपको पूरा बताना रहता है, ठीक है। तो ये पूरा सवाल का आंसर हो गया। अगला सवाल देखिए कि ओम का नियम लिखिए, किसी तार के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले किन्हीं दो कारकों का उल्लेख कीजिए। 400 वाट का एक बल्ब 200 वोल्ट के विद्युत स्रोत से जुड़ा है। बल्ब केवल पाँच मिनट उपयोग में लाया जाता है। बल्ब में प्रवाहित धारा तथा उसमें उत्पन्न उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा ज्ञात करना है। देखिए आपको ओम का नियम पहले लिखना पड़ेगा। तो ओम का नियम क्या होता है कि निश्चित ताप पर जो वोल्टेज होता है उसमें प्रवाहित होने वाली धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है। यही ओम का नियम कहलाता है। और इसके बीच में जो ग्राफ खींचा जाता है एक सीधी रेखा आपका मिलता है, ठीक है। ये भी को दिखाता है, ये आई को दिखाता है। तो ये पूरा ओम का नियम है, आप ओम का नियम जरूर पढ़ लीजिएगा। चलिए आपको सवाल लगा के बता देते हैं इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। तो यहाँ सवाल में देखिए, यहाँ पे आपका 400 वाट देने का मतलब ये शक्ति दिया है, यानी P का मान दे दिया है आपका सवाल में कि P इक्वल टू दिया है आपका 400 वाट, 400 वाट। यहाँ पे बोल्ट बोल्ट दिया है तो यहाँ पे वोल्टेज आपका कितना दिया है, चार सौ, दो सौ वोल्ट है तो दो सौ वोल्ट।
दो सौ वोल्ट। तो यहाँ पे देखिए सवाल में धारा पूछ रहा है, तो धारा पी क्या होता है, तो पी इजकल टू फार्मूला होता है वी आई होता है, P equal to V I. तो यहाँ से आई ज्ञात करना पड़ेगा, तो पी भी को पक्षांतर करेंगे बटा के भी हो जाएगा, यानी कि आई हो जाएगा। पी का मान चार सौ है तो चार सौ रखिए और बटा के भी का मान कितना है दो सौ, तो यहाँ पे दो सौ कर लीजिए और बराबर आई। देखिए जीरो से जीरो और जीरो से ये जीरो, दो एक दो, दो दूना के चार, यानी कि दो एम्पियर आ जाएगा आपका धारा। तो ये आई का मान आ गया दो एम्पियर, ठीक है। तो धारा का मान पूछा था, साथ में आपसे क्या पूछा है, यहाँ पे उत्पन्न ऊष्मा पूछा है। तो उत्पन्न ऊष्मा बराबर फार्मूला क्या होता है, तो यहाँ पे ऊष्मा एच बराबर होता है आई, यहाँ पे लिखिए वी आई टी होता है। क्या होता है, वी आई टी होता है। यहाँ पे देखिए कि आपका एच बराबर वी आई, यहाँ वी आई का मान कितना दिया है, तो वी आई का मतलब देखिए वी आई को हम क्या लिख सकते हैं, पी भी लिख सकते हैं, ठीक है, या यहाँ पर डायरेक्ट रख सकते हैं। देखिए वी का मान कितना है दो सौ है, तो वी का मान दो सौ रख लीजिए। आई का मान कितना है, तो आई का मान आपका आया है दो एम्पियर। देखिए आई का मान कितना है दो एम्पियर, तो यहाँ पे दो एम्पियर रख लीजिए, ठीक है। गुणे टी का मान कितना है, तो देखिए आपका समय जो दिया है कितना दिया है, पाँच मिनट दिया है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, पाँच रखिएगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि पाँच मिनट में दिया है तो इसको सेकेंड में बदलना पड़ेगा। तो सेकेंड में बदलने के लिए यहाँ पे कितना से गुणा करेंगे, साठ से गुणा कर लीजिएगा और इसको हल कर लीजिएगा। चलिए हल करते हैं। देखिए कितना हो जाएगा, पाँच दुना के दस, दस का इसमें करेंगे तो साठ होगा और साठ का दो में करें छः दुना के बारह होगा, यानी कुल मिला के ये होगा आपका एक सौ बीस, तीन को जीरो इस तरह हो जाएगा। देखिए एक दो तीन, तीन को जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसका सही से गुणा कर लीजिएगा तो इतना क्या हो जाएगा, उष्मा का मात्रक जूल होता है और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए, जैसा समझाएं इस प्रश्न को ऐसे ही आप तैयार कर लीजिए, छोड़ के इस प्रश्न को जाइएगा मत, ठीक है। और ओम का नियम तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप ओम का नियम जरूर पढ़ लीजिएगा। जितने भी पॉइंट बता रहे इनको एक बार जरूर देख के कल के पेपर में जाइए। देखिए अगला प्रश्न है आपका कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के किन्हीं दो गुणों का उल्लेख कीजिए। तो जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होते हैं इनकी विशेषता गुण के बारे में आप जरूर पढ़ लीजिएगा। साथ में सीधे धारावाही तार के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए मैक्सवेल का कार्क स्क्रू नियम आप पढ़ लीजिएगा। मैक्सवेल के कार्क स्क्रू नियम क्या होता है, इसकी परिभाषा, ऊर्ध्वाधर धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की दिशा किसी प्रदत्त क्षेत्र में एक समान चुंबकीय क्षेत्र कैसे प्रदर्शित किया जाता है, इन सभी जितने भी पॉइंट बताए हैं मैक्सवेल का स्क्रू की नियम पढ़ लीजिएगा। साथ में चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती है इसके बारे में, और एक सीधे धारावाही चालक तार है तो उसमें उस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे ज्ञात करेंगे, इन सभी पॉइंटों को आप जरूर क्लियर करके और पढ़ के जरूर जाइएगा। ये हंड्रेड परसेंटेज सब सवाल आने वाले हैं आपके पेपर में, ठीक है।
देखिए उपभाग जो आपका टू है, इसमें पांचवा नंबर का सवाल देखिए, निम्नलिखित समीकरणों को संतुलित कीजिए। तो देखिए रासायनिक जो समीकरण दिया रहता है उसको कैसे संतुलित किया जाता है। दोनों पक्ष में, बायां पक्ष और दायां पक्ष में परमाणु की संख्या बराबर किया जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सी ए मतलब कैल्शियम एक है तो यहाँ पे सी ए एक है। यहाँ पे देखिए कार्बन की संख्या एक है तो यहाँ पे कार्बन की संख्या एक है। यहाँ पे ऑक्सीजन देखिए दो, यहाँ पे ऑक्सीजन है दो, दो यहाँ होने के बाद दो, दो दो चार को ऑक्सीजन है, देखिए तीन एक चार, दोनों पक्षों में ऑक्सीजन भी बराबर है। यहाँ पे दो हाइड्रोजन है तो दो हाइड्रोजन है यहाँ पे। तो इसका मतलब ये पहले से आपका समीकरण क्या है, संतुलित है। तो आपको इसको कुछ नहीं करना है, बस इसी तरह आपको सेम टू सेम उतार देना है, ये संतुलित है। अगला देखिए इसको संतुलित करना है तो देखिए यहाँ पे कार्बन एक है तो यहाँ पे कार्बन एक है, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन चार है, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो है ना, तो दो को चार बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे दो लेना पड़ेगा, दो दूना के चार हाइड्रोजन हो जाएगा। तो यहाँ पे इस पक्ष में ऑक्सीजन आपके कितने हैं, दो हैं, तो इधर ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे, तो दो यहाँ पे ऑक्सीजन है और दो यहाँ पे, तो चार हो गया। तो यहाँ पे भी दो आपको लेना पड़ेगा, दो देखिए यहाँ पे ले लेंगे और दो हाइड्रोजन के साथ मिलेंगे, तब जाके ये समीकरण आपका संतुलित हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न आपका है कि अभिक्रिया F E C F E C U S O four, तो F E S O four plus C U में अभिकारक बताना, उत्पाद बताना है। तो देखिए इधर के जितने भी बायां पक्ष के जितने भी तत्व रहेंगे या यौगिक रहेंगे ये अभिकारक होता है, यानी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं, अभिकारक। तो ये अभिकारक हो जाएगा, ठीक है, ये हुआ अभिकारक। और इधर जो आपका नया पदार्थ बनेगा ये उत्पाद कहलाता है। तो यही बस आपको बताना है कि उत्पाद क्या है, अभिकारक क्या है। तो F E C U S O four जो होता है अभिकारक होता है, F E S O four plus C U जो होता है एक उत्पाद होता है, ठीक है। इसके साथ में देखिए आपका अगला प्रश्न है कि ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया का एक उदाहरण दीजिए, केवल अभिक्रिया का समीकरण आपको लिखना है, ठीक है। देखिए ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया क्या होता है कि वे अभिक्रिया है जो ऊष्मा के द्वारा दो या दो से अधिक सरल अणुओं में विभाजित होता है, ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहलाता है। तो ऊष्मीय अभिक्रिया अपघटन क्या है, तो देखिए ये होता है टू के सी एल ओ थ्री, ऊष्मा की उपस्थिति में क्या हो जाता है कि टू के सी एल प्लस ऑक्सीजन अलग हो जाता है। या इसके अलावा दूसरा एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं, सी ए सी ओ थ्री ऊष्मा की उपस्थिति में क्या होता है, C A plus C O two बन जाता है। तो ये होता है ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया। इसके साथ में एक दो अभिक्रिया और आपको बता देते हैं, इसे भी आप याद रखिएगा। देखिए आपको ऊष्माक्षेपी बता देते हैं। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्या होता है, ऐसी रासायनिक अभिक्रिया जिनमें ऊष्मा निर्मुक्त होती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। इस प्रश्न को जरूर याद रखिएगा कि ऊष्माक्षेपी क्या होता है। देखिए यहाँ पर two H two plus O two, तो ये मिलके आपका होता है टू एच टू, और इसमें से ऊष्मा जो आपका निकलता है कितना, एक सौ छत्तीस दशमलव आठ किलो कैलोरी उष्मा निकलता है। या इसके अलावा आप एग्जाम्पल याद रख सकते हैं सी प्लस ओ टू, तो यहाँ बनेगा सी ओ टू, तो यहाँ पे चौरानवे किलो कैलोरी की उष्मा निकलता है। तो उष्मा जिससे निकलेगा तो उष्मा क्षेपी हो जाता है। इसके साथ में एक अभिक्रिया आपको बता देते हैं कि उष्मा शोषी अभिक्रिया क्या होता है। ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें उष्मा अवशोषित होती है उष्मा शोषी अभिक्रिया कहलाता है। ये N two plus O two plus इधर बयालीस किलो कैलोरी उष्मा आपका क्या होगा, उष्मा का अवशोषण होगा, जिससे बनेगा टू एन ओ। ठीक है, तो उष्मा क्षेपी उष्मा शोषी अभिक्रिया जरूर आप पढ़ लीजिए। चलिए देखिए यहाँ पे अगले प्रश्नों को देखते हैं। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, आपको जरूर 29 फरवरी के पेपर में जरूर देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, निम्नलिखित यौगिकों का आईयूपीएसी नाम लिखना है। तो देखिए यहाँ पे आईयूपीएसी नाम लिखना कैसे लिखते हैं, तो देखिए एक दो तीन कार्बन, तीन कार्बन होने का मतलब ये क्या हो जाएगा, मेथेन एथेन प्रोपेन, यानी प्रोपेन होगा। और यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उसमें क्या जोड़ा जाता है, आयन जोड़ा जा आयन जोड़ा जाता है। तो इसका मतलब इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, प्रोपाइन हो जाएगा, प्रोपाइन। तो इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, प्रोपाइन होगा। अब यहाँ पे देखिए इसका लिखना है आईयूपीएसी नाम, तो देखिए कितने कार्बन है, तो यहाँ पे गिनेंगे एक दो तीन चार कार्बन है। चार कार्बन आने का मतलब ये ब्यू ब्यूटेन होगा। और यहाँ पे सी एच ओ मतलब एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइड में क्या जोड़ा जाता है, अल जोड़ा जाता है ना, क्या जोड़ा जाएगा, अल। तो ब्यूटेन होता है तो ब्यूटेन में अल जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ब्यूटेनल हो जाएगा। तो इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, ब्यूटेनल। तो इसका आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा आपका, ब्यूटेनल हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ये आईयूपीएसी नाम लिखना रहता है। यहाँ पे देखिए आपका बारह नंबर का निम्नलिखित तत्वों के परमाणु संख्या संयोजकता लिखना है। तो देखिए नाइट्रोजन का परमाणु संख्या कितना होता है, परमाणु परमाणु संख्या जो होता है सात होता है, और इसकी संयोजकता कितना होता है, तो इसकी संयोजकता जो होता है आपका तीन होता है। मैग्नीशियम जो होता है, मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक जो होता है बारह होता है, मतलब परमाणु संख्या बारह होता है, इसकी संयोजकता कितना होता है, दो होता है। ठीक है, तो ये आप याद रख सकते हैं। सभी प्रश्न आपको बता रहे हैं, बस ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखना है कि आपको संतृप्त एवं असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होता है। तो देखिए संतृप्त हाइड्रोकार्बन वे हाइड्रोकार्बन होते हैं जिसमें एकल बांड यानी कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बांड बनता है, तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे आप C H C H four लिख सकते हैं, जिसके अंतर्गत एल्केन आता है। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या कहलाता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन वे हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में, यानी कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बनेगा या कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड बनता है, तो ये क्या होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल लिखना होगा तो लिख सकते हैं सी टू एच फोर लिख सकते हैं, या इसके अलावा सी टू एच टू लिख सकते हैं। तो इस तरह आप असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के एग्जाम्पल दे सकते हैं। और संतृप्त हाइड्रोकार्बन मेथेन, एथेन, ब्यूटेन, ये सब जितने होते जिसमें सिंगल बॉन्ड बनता है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाता है। इसके अलावा संक्षारण क्या होता है, तो संक्षारण को आप जरूर पढ़ लीजिएगा, संक्षारण क्या होता है और अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होता है। तो चलिए आपको अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होता है बताते हैं।
चलिए पहले आपको संक्षारण बता देते एक बार और, जिससे आपको ये याद हो जाए। मतलब संक्षारण क्या होता है कि वह प्रक्रिया जिसमें धातु अम्ल, नमी तथा वायु से धीरे धीरे अभिक्रिया के द्वारा नष्ट हो जाती है, संक्षारण कहलाती है। संक्षारण क्या है? एक विनाशकारी प्रक्रम है। संक्षारण के लिए परिस्थितियां, यानी संक्षारण कब होता है? तो नमी की उपस्थिति में, वायु की उपस्थिति में और अम्ल की जब उपस्थिति होता है तो उसका संक्षारण प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। इसके साथ में याद रखें, जंग लगने में होने वाले जो रासायनिक समीकरण होते हैं, ये अभिक्रिया आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि आयरन को ऑक्सीजन की उपस्थिति में two X H two O की उपस्थिति में जब होता है तो two F E three two O three X H two O जो जंग का फार्मूला होता है, ठीक है, इसे जरूर याद रखिएगा। जितने चीज़ बताएं संक्षारण के बारे में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा संक्षारण से क्या क्या हानियाँ होती है तो आप सभी को पता है कि जब संक्षारण लगता है तो लोहा नष्ट हो जाता है, ठीक है, यही सब लिखना पड़ता है। इसके बचाव कैसे कर सकते हैं तो बचाव जो होता है धातु की सतह पर पेंट अथवा ग्रीस का लेपन करके लोहे की वस्तुओं को पिघलाकर जिंक में डुबोना यशद लेपन या गैल्वनीकरण कहलाता है। विद्युत लेपन करके एनोडीकरण करके आप क्या कर सकते हैं कि संक्षारण से बचा सकते हैं। यहाँ पे देखिए कि यशद लेपन या गैल्वनीकरण क्या होता है, इसे जरूर याद रखिए, इस पे भी टिप्पणी लिखने के लिए आ जाता है। तो लोहे की वस्तुओं की पिघलने पिघले जिंक में डुबोया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, गैल्वनीकरण कहते हैं। एनोडीकरण क्या होता है कि विद्युत अपघटन क्रिया द्वारा धातु पर उसके ऑक्साइड के परत का निर्माण करना ही क्या कहलाता है, एनोडीकरण कहलाता है, ठीक है। देखिए आपका विस्थापन अभिक्रिया का है या प्रतिस्थापन या अवक्षेपण अभिक्रिया, तो विस्थापन अभिक्रिया कोई अवक्षेपण अभिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। तो आपसे टिप्पणी लिखने के लिए पूछा है कि अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होता है, तो आप क्या लिखेंगे, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व के परमाणु को विस्थापित कर स्वयं उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, तो विस्थापन अभिक्रिया या प्रतिस्थापन अभिक्रिया या अवक्षेपण अभिक्रिया कहलाता है। यहाँ पे आप एग्जाम्पल याद रख सकते हैं कि जैसे सी यू एस ओ फोर को एफ ई के साथ अभिक्रिया कराया जाता है तो एफ ई जो होता है सी यू के यहाँ से विस्थापित करके उसका स्थान ग्रहण कर लेता है, इस तरह बनता है F E S O four plus C U बाहर निकल जाता है। तो ये आप अभिक्रिया को इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको ये बताएं कि अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होगा। अब अथवा में दिया है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का गुण तथा दो उपयोग आपको लिखना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस के गुण क्या होते हैं, दो उपयोग क्या होते हैं। इसके साथ में क्षार और अम्ल से आप क्या समझते हैं, तो देखिए जितने भी आपको बता रहे हैं सभी अधिक इंपॉर्टेंट सवाल है। प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होगा, विरंजक चूर्ण के बारे में पढ़ लीजिए, खाने वाला सोडा का निर्माण कैसे होता है, तो ये जितने भी बता रहे हैं चार पाँच पॉइंट, इन सभी सवालों को आप जरूर पढ़ लीजिए। विरंजक चूर्ण को आप जरूर पढ़ के जाइए, खाने वाला सोडा बनाने का विधि तो आप उसका सिर्फ रासायनिक समीकरण याद करके जाइएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है इसे जरूर आप पढ़ लीजिएगा। इसके साथ में आपका प्रश्न है कि क्षार क्या होता है, अम्ल क्या होता है, इसके बारे में पढ़िए। और दैनिक जीवन में पीएच के दो उपयोग बताना है आपको कि दैनिक जीवन में पीएच के क्या दो उपयोग है, तो इन प्रश्नों को आप जरूर पढ़िए, ठीक है।
चलिए आप सभी को प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में बता देते हैं। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है। सामान्य नाम जो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। रासायनिक सूत्र जरूर याद रखिएगा, C S O four half H two O होता है। इसका निर्माण विधि क्या है, तो निर्माण कैसे करते हैं, तो इसे जिप्सम से बनाया जाता है। जिप्सम मतलब जिप्सम का फार्मूला साथ में याद रखिएगा, जिप्सम का C S O four dot two H two O को एक भट्टी में एक सौ बीस सेंटीग्रेड ताप पर गर्म किया जाता है तो निर्जलीकरण के द्वारा प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे ये याद रखिएगा, ये रासायनिक सूत्र जरूर याद रखिएगा कि C S O four dot two H two O जब होता है तो ये जिप्सम होता है और एक सौ बीस सेंटीग्रेड पर इसे गर्म किया जाता है तो C S O four dot half H two O जो होता है ये प्लास्टर ऑफ पेरिस हो जाता है। इसका तिहाई भाग जो होता है जल बाहर निकल जाता है। तो इस समीकरण को जरूर याद रखिएगा। देखिए इसका भौतिक गुण क्या है कि ये सफ़ेद रंग का चूर्ण है जो जल में अविलेय है। इसका उपयोग देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग क्या है, अस्पतालों में टूटी हड्डी जोड़ने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस को उपयोग करते हैं। खिलौना तथा मूर्तियां बनाने में करते हैं। इसके साथ में चाक बनाने में, कागज़ के कारखाने में, दांतों के प्लास्टर बनाने में, अग्निशामक पदार्थों के रूप में, इन सभी जगहों पर क्या करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग करते हैं। देखिए इसके बाद आपको बताते हैं कि अम्ल और क्षार के बारे में प्रश्न पूछा गया। तो अम्ल क्या होता है, आर्हेनियस सिद्धांत के अनुसार अम्ल वे पदार्थ है जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं तथा हाइड्रोजन आयन के अतिरिक्त अन्य कोई धनायन नहीं देता है, तो क्या कहलाता है, अम्ल कहलाता है। यहाँ पे अम्ल के बारे में याद रखिएगा कि ये H प्लस आयन देता है। क्या देता है, H प्लस आयन देता है, तो हाई क्या कहलाता है, वो अम्ल कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल में लिखना होगा तो एच सी एल, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लिख सकते हैं, एच सी एल लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए क्षारक क्या होता है कि आर्हेनियस सिद्धांत के अनुसार वे रासायनिक पदार्थ जो जलीय विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन यानी ओ एच माइनस, देखिए यहाँ पे ओ एच माइनस देते हैं तथा हाइड्रोक्साइड आयन के अतिरिक्त अन्य कोई ऋणायन नहीं देते हैं, तो क्या कहलाते हैं, क्षारक कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल में N A O H, K O H, C O H, two H, N H four O H, इस प्रकार से आप एग्जाम्पल भी साथ में याद रख सकते हैं। तो जितने भी आपको प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को आप जरूर एक बार देख लीजिए और जितने भी प्रश्न आपको करा रहे हैं सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। अब आपके सामने उपभाग तीन है। आठवां नंबर का है पोषण किसे कहते हैं, इस प्रश्न को आप जरूर पढ़ लीजिए। स्वपोषी पोषण, परपोषी पोषण का उपयुक्त उदाहरण देकर समझाना है। देखिए स्वपोषी पोषण का मतलब होता है जो भोजन अपना स्वयं बना लेते हैं, स्वपोषी स्वपोषी कहलाते हैं। जैसे पेड़ पौधा क्या होता है, स्वपोषी होते हैं, ठीक है, ये स्वपोषी होते हैं। परपोषी में क्या होता है कि जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं वो परपोषी कहलाते हैं। जैसे मनुष्य हो गया, ये क्या हो जाएगा, परपोषी के अंतर्गत आ जाएगा, ये अपना भोजन दूसरे पर निर्भर रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको लिखना रहता है।
नौवां है कि पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का स्वच्छ नामांकन चित्र बनाना है, विभिन्न पुष्पांगों का वर्णन करना है। यानी पुष्प का आप क्या कीजिए कि उसके पुष्पांग जैसे परागकण क्या होता है, बाह्यदल क्या होते हैं ना, वर्तिकाग्र क्या है, इसको जरूर आप पढ़ के एक बार पुष्प का चित्र देख के जरूर जाइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, मानव में लिंग निर्धारण प्रक्रिया का विस्तार से वर्णन करना, आपको चार नंबर के प्रश्न है। तो अब मादा जनन तंत्र, ये जो जितना भी है मादा जनन तंत्र हुआ या नर जनन तंत्र हुआ, इन सभी प्रश्नों को साथ में देख लीजिएगा। अगला प्रश्न आपको क्या है कि प्राकृतिक संसाधनों में संपोषित प्रबंध से आप क्या समझते हैं, इनके संरक्षण के प्रबंध के विभिन्न उपायों का वर्णन कीजिए, टोटल छः नंबर का। अगला प्रश्न है कि मानव के नर जनन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। तो देखिए आप पाचन तंत्र हुआ, नर जनन तंत्र हुआ, उत्सर्जन तंत्र हो गया, इसके साथ में आप फेफड़ा का, ये सभी आप पॉइंट जो है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने पॉइंट आप सभी को बताएं इन सभी पॉइंटों को आप जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को साथ में बताते हुए इस पेपर का संपूर्ण हल आप सभी को कराए हैं, और जितने भी आपको टॉपिक बताए उन टॉपिकों को एक बार ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।